नमस्कार जी, फाइनली बहुत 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 सारे दिनों के बाद कारवा भारत देखने वाले सभी दर्शकों को, हमारे सभी सब्सक्राइबर्स को, यूट्यूब फैमली के हमारे सभी सदस्यों को बहुत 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 नमस्कार और मित्रों निश्यत तोर पे ये एक चिंतन का विशय आपके लिए रहा, आपके मेसेजिस से हमें पता चला कि इतने दिन हम कहां थे, अब आपको थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे हमारे हम जो वैनलाइफ परस्यू कर रहे हैं वो थोड़ा थोड़ा समझ में आना शुरू महीने का जो समय होता है, साथ-ाथ महीने का समय, वो हम ट्रैवल में उपयोग करते हैं, जो यात्राएं आप अव तक देख चुके हैं, सो हमारी जो प्रोफेशनल एंगेजमेंट्स हैं वो अच्छी खासी थी, बिल्कुल भी समय नहीं था, क्या-क्या थी वो आने वाले उसमें मैं आपको कुछ-कुछ रूबरू कराने का प्रयास करूँगा, फिलाल मुझे लगता है क्योंकि हम निकल रहे हैं अजमेर से एक नई ट्रिप की तरफ हम जाने की मतलब पीछे हमारी कैमपरवान एकदम लोड होके तयार है और हम फिलाल बढ़ रहे हैं यहां से आगरा की तरफ बैक्राउंड जो स्टोरी है, तीन महीना, चार महीना हम कहां थे, क्या कर रहे थे, आने वाले व्लॉग में मैं आपको इन इंगेजमेंट्स होंगी, उसके बाद से हम वापिस कैमपिंग मोड पे आने वाले हैं, बहुत ही इंटरस्टिंग जगहों को हम इस बार एक्स्प्लोर करने वाले हैं, जो शायद हमारे लिए तो नहीं है ही, आपके लिए भी उतनी ही नहीं होने वाली है, तो बिना वक्त जाया किये, अब आपसे मिलने के उत्साहा के साथ शुरू करते हैं आज का ये व्लॉग, और साथ ही शुरू करते हैं आज की ये जर्नी अजमेर से लेकर आगरत है। बोलो सारे देवताव की जये बोलो प्रिष्ण भगवान की जये अरहार महादेश और जी घर से निकलने के बाद हम सीधा पहुचे आर्टी ओफिस क्योंकि हमारी गाड़ी का जो आर्सी रिन्यूवल है वो ड्यू हो गया था, उसके लिए हमने रियप्लाई कर दिया था, तो हमारी कैमपरवैन अब वापस अगले पांच साल के लिए रिन्यू हो गई है और आप में से बहुत सारे लोगों को जानकारी होगी, पर मैं बता दूँ कि हमारी यह जो कैमपरवैन है, परयाप तो पुरानी है, बीस साल से अधिक इसको हो गए है, इसलिए अभी अपने पचीसवे साल, मता पच्चस साल पूरे करने के लिए रिन्यू हो चुकी है, तो चल मतारी और किरने केच्च यहां पर हमारा इतना किचन क्याबिणेट है। इधर ऑपर उपर एक बंक बेड है। आपके इधर भी है वह भी एक बेड़ू है। और इसके इधर भी एक बंक बेड है। यह भी यह भी आपके बडल मेले मुद्रे WILL है और वाडरोग यह सब चीजे हमारी सोलर से सब सोलर से चलता है या तो गाड़ी के ऑल्टरनेटर से जो बैटरी चार्ज होती है उससे अथ्वा सेकिंड जो ऑप्छन है वह और एक्सटर्नल पावर से भी बैटरी चार्ज होती है आपने अच्छे कर रहा है महताजी को साथ में हमारी गाड़ी का जो आरसी की इनुवल यहां डेटियों के स्वाइब और देखिए इस से दो तीन प्रशनों के उत्तर स्पश्ट होते हैं एक क्या भारत में पुरानी गाड़ी का RC Renewal हो रहा है तो देखिए राजस्तान में हो रहा है हमारी गाड़ी 20 साल पुरा रही है अगले 5 साल के लिए उसका RC Renewal बहुत ही सहज तरीके से हो गया दूसरा RTO के जो अधिकारी है वो किस प्रकार से इस तरीके के सेग्मेंट को डील करते है जहां पर जानकारी है अज मेर में भी हमें थोड़ा सा बताना पड़ा बस की हमारी गाड़ी इस प्रकार की ये पर एक वहां पर जो RTO इंस्पेक्र थे उनको पूरी जानकारी थी कैमपरवेंट की तो उन्होंने तुरंत हमारे कागज लिए और उसको पास साल के लिए RC को रिन्यू कर दिया तो बस मुझे लगता है पेपर वर्क जो पहले उतना जेटिल हुआ करता था भारत में अब वो उतना है नहीं तो आप भी बहुत जल्द अपनी कैमपरवेंट बनाने का सपना भारत में पूरा कर सकते हैं और आशा है आप से जल्द कहीं न कहीं अपनी कैमपरवेंट के साथ मुलाखात होगी तो चलिए आगे बढ़ते हैं यहां से आगरा तक का सफर पूर्ण करते हैं सो फाइनली RC रिन्यूम हो गई है अब हमारी गाड़ी अगले 5 साल और बिना किसी दुविधा के रोट पे चल सकती है तो यहां पर हम गाड़ी का ग्रीस कराने के लिए रुके दे साथी साथ मुझे लगा अभी बज़े हैं शाम के साड़े चार आगरा तो हम एनिवेज बहुत ही ओड टाइम बहुचने वाले हैं तो मुझे लगा कि एक तो पेट पूजा कर ली जाए इसके आगे के लिए इजी हो जाए और जब भी बहुत दिनों बाद गाड़ी उठाते हैं तो कुछ चोटी मोटी चीजे जाए से सुभी मैंने ओल चेक किया तो गेज सोड़ा सा कम लग रहा था मैंने गेज को प्रॉपर रिफिल किया टॉपप किया सौरी उसके बाद पिनों की ग्रीस अनिवारी होती है मैं इतनी बड़ी गाड़ी में बहुत कंबल सरी होती है तो वह की और छोटी मटी मेंटिनेंस जो हमें लगती है जनरल चेक अप जो गाड़ी का होता है चाहिए वह ब्रेक ओईल है चाहिए हो कूलेंट है वो सब चेक करके फिर हम यहां से निकल रहा है न तब यह सब को यह करना ही चाहिए तो चलिए बढ़ते हैं भोजन करते हैं करत करता है करता है और जी यूं करते करते दिन से हो गई शाम और शाम से आखिरकार होनी है रात और रात में मुझे लगता है हम काफी लेट पहुचने वाले हैं आगरा तो प्रिकोशनरी कहीं रुख लेना चाहिए और कर लेनी चाहिए थोड़ी सी बेट पुझा तो जी फिलाल लगभग रात के शाम के मतलब साड़े साथ बच्चु के हमने लिया है एक शोटा सा ब्रेक भोजन मनाने के लिए तो जी बोजन बनने की तयारी है उधर टीवी पे चल रही है न्यूज और यहां बन रहे है शायद ओट्स किसके सो खाना है माता जी और अबनी तो नहीं तो नहीं खाईगी तुमने तो बोली दिया था क्या हुआ चलिए जी ओट्स बनाते हैं और उसके बाद बढ़ते हैं पूरा करते हैं बचा हुआ डिस्टेंस तुझी इस प्रकार हमारे ओट्स कुछी देर में बन कर हो गए एकदम तयार और हम फिर से आगे बढ़ चले आज के गदवे की ओर तो जी फिलाल बच चुके हैं रात के साड़े बारा हम है आगरा से लगभग लगभग और जी यूँ करते करते रात के लगभग साड़े बारह बजे तक हम एंटर कर गए आगरा तो अब रात हो चुकी है रात के मुझे तो नहीं मालूं केतने बढ़ रहे में दो सब सो के निकाला है तो अब हम पहुंच चुके आगरा आगरा लोकेशन से हर्क पर रहे हैं हमारी गाड़ी यहां पर देंआ लिया कि तुछ लिए आज रात तो यहीं पर रुकते हैं फिर आज कि पूल सुभे पिदे कि आज की रातरी पून करते मिलता है अपिipp रहे हुट वा जी वा बच चुके है सुभे के साथ बच के बीस मिनिट और इधर क्या दादी गाइब ममा भी गाइब किदर ले लोटी ममा किदर लोटी है हम ममा के लग रहा है उन आगरे आये मतलब माई के माई के आये ममा ता ऐसे गाय हो जैनी बन रहा हुआ को डादी के बतानी अवा हम हमें मीन से ठोड़ी देर में बाइव ग्रून आपकर के समचरव भी केर भी आपकोड़ दृड़ी हिए या क算 अतंग है यग आपकर मैड़े गां अपकर अपकर के समचरफ tutte अपकर के नहां को अपकर को अपकर का मीम अदिए गा थिये का अनु वि चलो चलो जल्दी उठके शुरू करें आज का दिन लेकर लेकर हरी का नाम तो पनो चुग है पापा और मैं यहां पे न्यूस देख रहे हैं और अभधी क्यों है यहें देख रहे हैं किया है मेरे इसाब से अभर धोकला हुआ है यहां दोकला है पाप पाप बहुत कोछ़ देख देत रहा है तो मैं तो थोड़ी देर में नाने जा रहा हूं उसके वाज जब सब ना लेंगे फिर देखते हैं अब क्या शेडियूल बनता है यह तो कुछ भी बोलती रहती है तो देखी किस तरीके से हम लोग आज सीखने वाले हैं वो फॉर्मेट कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है अब इस फॉर्मेट में जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है तीन सेक्शन पर जो उपर वाली लाइन है यह है फ्रिट नंबर्स इसलिए इसके अगल लिखा हुया एफ ज चले गए आग्रा में कुछ शॉपिंग करने के लिए और यूं करके हमारा लगबग दिन इन सब चीजों में पूर्ण हो गया शाम को हम मिलने गए श्रीमती जी की एक सहेली थी जो उनके साथ कॉलेज में पढ़ती थी उनके घर तो जी अब हम आचके हैं आग्रा की गलियो इतनी सख्री रोड है इतनी से पुलिट को ही मुडाना इतनी जे पुलिट को ही मुडाना इतना भारी बढ़ रहे हैं मैं जाड़ी की अःगां गूल कया रास्त्त करमा आख श्रीच अपला इतनी सट्री risks मैं दुटा करें ना we ऐनर खेया है तनके साथ हई नहीं हो आउता का दीत हुआ हूं आप पहला ही गई नहीं, जो पीरेट जो निकला है जो जारा टाइम हम लोग का जो पो था ना गूलने वाले टाइम देंगे किता मुझे करते थे हम लोग पूरी इंटेविशी है तो इस जीवन बहुती दुख्य है नहीं इनका बतार हमा अप शुजा का भी और नहीं हो नहीं सकता आप पुजा का भी नहीं सकता आप शुजा था कि आप दर आप दो एक सार आप बस और यह किसी को ने छोड़ेगी दित तो ऺड़ेगी ने अब निए अप मेरे साथ वीडियो में यंगस्टास ही तो जी इस प्रकार हमने की उनके साथ बैठ के कुछ गपशब और फिर हमने आनंद लिया उनके छोटे भाई साब है उनके मधुर संगीत का और फिर उनके भी संगीत का आदि देव तु गड़ेश आधि देव तु गड़ेश अ भैरवसरप भूतेश् भाल चंद्र जटा गंग भाल चंद्र बाल चंद्र बाल चंद्र जटा गंग वो जिन के लिए हम पना हो गए वो वादे महोबत के क्या हो गए वफा जिन से की क्या बाद गए मेरे सामने भी अगर अब वो आएं ना देखेंगी उनको ये बेबस मेरा की मेरे सामने भी अगर अब वो आएं ना देखेंगी उनको ये बेबस मेरा वो जिन के लिए हम पना हो गए वो वादे महोबत के क्या हो गए वफा जिन से की नहीं मैं एक चीज़ जानना चाहूंगा ये गाना आपने एक दूसरे के लिए गाया या अपने विवापूर्व के सम्मंद के लिए गाया आपको लगता होगा कि वो कोई जहां भी होगा या होगी इनके लिए वो हमारा व्लॉग कहीं देख रहे होंगी देखो कितना सुन्दर मेरे लिए गीत वाह बादा है मेरे लिए एक निसमें दर्द हता है तो तो ज़्यादा अच्छा लगता है जीवन में सर जो होता है वो तो आता ही है ना वो दिल सर पहुंसता है जी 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 तो एक तो कारण वो है जी तो लेकिन समस्य यह आती है कि ऐसे गानों कर याद घर्मा नहीं किया जा सकता है जवाब देना पता है और जी यूँ करते करते महफिल में दो घंटे कब बीद गए पता ही नहीं चला और अब हमें लेनी थी इजाजत क्योंकि वापस हमें जाना था उस स्थान पे यानि की श्रीमती जी के चाचा जी के घर पे जहां हमारी केमपरवेंट पाक थी और वहां हमें आज जॉइन करने वाले थे कौन यह तो आपको वहीं पहुंच के बताते हैं तो फिलाल हो चुकी है लगभग रात बज रहे हैं 11 मैडम और हम वाक का आनंद ले चांदनी रात में वाक का आनंद ले रहे हैं और अभी अभी हम आपको बस कुछी देर में हम आपको मिलवाने वाले एक जो कि है केमपरवेन और इस केमपरवेन में है कौन यह देखना होगा जी तो जी इस केमपरवेन में हैं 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 अब तक आपने गेस कर लिया होगा शायद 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 वाह अब तक तो आप पैचानी गए होंगे प्राम जी की भूमी में आपका स्वागत है राम जी नमस्कार नमस्कार क्या हमें का सोथ और नहीं नहीं अभी आए नहीं अभी आए पाल, कि ग हाल को बहुत ही इस से सदन कुछ नहीं बुलाए घ के हमारी वह आपने सुबह। फिर नहीं बुला कि फुम salah ंटा कर शुерт मैं नहीं थिए एंपने के सुबह। भुटे कि मेन invaded इस सदन लोगों अब का दो और यह रहा है और चलो मैं भी यजाता हूँ तो अपर आपके गाड़ी में बहुत चीज बहार नी आती ना हमारी गाड़ी से बाहर आ जाती है और देखेजे विक्रम जी को सखिल करके हम बापस अपनी गाड़ी मा आए है यह सो रही है अपनी डॉलिट जाती है के साथ सपने देख रही है यह डॉलिन को आज ही गिफ में मिलिए तुझी इस प्रकार बीता हमारा कल से लेकर आज तक का वैन लाइफ का दिन थोड़ी सी थकान आपको मेरी आखों में दिख रही होगी कल क्यूंकि हमने रात को एक तो ड्राइव किया उसकारण और आज दिन भी बहुत जादा रेस्ट का मौका नहीं मिल पाया तो अब बस थोड़ा सा रेस्ट लेंगे और दूसरा कारण यह भी था जब हम लोग अजमेर से चले थे तम मुझे बुखार था बुखार मतलब फीवर था एक दिन पहले तक थोड़े से एक्जर्शन के कारण जो यह भी आए करता है तो बात ही सईयोग वश मतलब दिन को ऐसे ही मेरी उनसे बादी दिन मतलब सुभए सुबे लगबग 9-10 बजे के एस पास जैसे हमारी 2-4 दिन में बार बात हो जाती है तो बात हुई पुछा कहा ओं तो मैंने बताया आगरा कहां बढ़ रहे हो मैंने का क जानपुर वारण असी की ओर चा रहे हैं, यार चलो, ठीक है कितने दिन का शीडियूल है वनला सर ऐसे ऐसे जाएंगे, छे तारी को पांच छे को वहाँ पहुंचेंगे, साथ आठ तक फिर आगे बढ़ेंगे, और फिर आगे के जो शीडियूल से वो पून करेंगे, चलो ठी कि मैं भी आजाता हूँ, नजर इससे अच्छी बात क्या हो सकती है, और देखी कितना स्पॉन्टेनिस बनता है, तो बस वैनलाइफ का यही आनंद है कि आपको कुछ शीडियूल नहीं करना होता, कोई प्रायर बुकिंग्स नहीं करनी होती है, आपकी जब इच्छा है तब अपनी गाड़ी उठाईए और अपना घर जहां आपकी इच्छा है, वहाँ पर बना लीजिए, बसा लीजिए, जिन लोगों के साथ आप रहना चाते हैं, उन लोगों को जट से अपना पड़ोसी बना लीजिए, तो बस इस तरीके से हम भी वैनलाइफ परस्यू कर रहे है दुबारा हमने अपनी ये सिरीज शुरू करी है, व्लॉगिंग में ढलते ढलते निश्य तोर पर थोड़ा सा समय लग रहा है, आप सबसे मिल के बहुत अच्छा लग रहा है, मिलने का एक उत्सा होता है, वापस हमें अपने ओडियंस को फेस करना है, वापस ओडियंस के सम वारानसी रुकेंगे लगबग 6-7 तारिक तक, वहां भी हमारे एक ओवरलेंडर साती है, आमन भाई, जिनसे मैं आपको पहले मिलवा चुका हूं, उन्हीं का वहां पर एक रिजॉर्ट है, उसकी पार्किंग में अपनी गाडियों को लगाएंगे, वहां रुकेंगे, मेरा एक छोटा सा शूट है, उसको मैं रिप्टा हूंगा, और अभी मतलब मैं पूरी तरीके से मेरी जो प्रोफेशनल एंगेजमेंट्स है, उससे फ्री नहीं हो पाया हूं, इसलिए हो सकता है, अभी व्लॉग जो है, वो अल्टरनेटिव डेज में आए, क्योंकि दोनों यार इतना सारा सने है, सहीयोग देने के लिए बहुत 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 शुक्रिया, इसी प्रकार से हमें प्रोफसाहन देते रहे हैं, जुड़े रहे है कारवा म्हारत के साथ, कल अत्वा परसों जैसे भी संभभ हो पाया, आपसे एक नए व्लॉग के साथ होगी मुलाखात, अपना खयाल रखियेगा, स्वस्त रहेगा, खुश रहेगा, शीघर मिलेंगे, नमस्कार.